अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel Dr Kainat Jatoi. I hope you all are well and doing great. So guys, आज का जो लेक्चर है वो Snell Clinical Anatomy के फर्दर ऑब्जेक्टिव्स जो चैप्टर नंबर वन के थे उन्हीं को डिस्कस करेंगे। सो प्रीवियस वीडियो में हम लोग जो है वेन्स के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं और उससे पिछली जो वीडियो थी उसके अंदर हम लोगों ने आर्टरीज के बारे में डिस्कशन की थी, ठीक है। सो वो दोनों टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन उन दोनों के डिफरेंसेस आप लोगों को मैंने नहीं बताए थे। तो ये डिफरेंसेस के कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, और किस तरीके से लिखने होते हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। प्रीवियस वीडियोस में जितनी भी चीजें मैंने अपने आप लोगों से कही थी कि स्क्रीनशॉट लेके अपने पास नोट डाउन कर लें, उसके साथ साथ आप जो है इन डिफरेंसेस को भी नोट डाउन कर लें कि किस तरीके से अगर एग्जाम में डिफरेंसेस आते हैं तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। सो, सबसे पहले आपको डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। कहाँ से होता है, from the heart to the body तक, ठीक है, जो आर्टरीज का होता है। वेन्स में होता है बैक टू द हार्ट जो है वो ब्लड फ्लो करता है, ओके। अच्छा, इससे पहले आप लोग दोनों की डेफिनेशंस लिख सकते हैं कि आर्टरीज और वेन्स की मैंने आप लोगों को जो डेफिनेशंस बताई थी, ठीक है। ऑक्सीजन ऑक्सीजन कंसंट्रेशन का क्या मतलब है कि carry oxygenated blood except pulmonary artery. Arteries के अंदर हमें जो है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है, ठीक है, एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी, क्योंकि पल्मोनरी आर्टरी में आप लोगों को पता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। इसी तरीके से वेन का सेकंड पॉइंट है carry deoxygenated blood except pulmonary vein. Veins जो है वो कैरी करती हैं deoxygenated blood except pulmonary vein, ठीक है। उसके बाद है Anatomy. Anatomy में आपने लिखा thick outer wall, elastic and muscular types. इनकी जो वॉल होती है वो हमारे पास क्या होती है, आर्टरीज की वॉल थिक होती है और इसमें इलास्टिक और मस्कुलर लेयर्स होती हैं। वेन्स में thin outer walls, elastic and muscular layers. Vein की थिन आउटर वॉल्स होती हैं और इनमें इलास्टिक और मस्कुलर दोनों होती हैं, ठीक है। और कुछ वेन्स में हमारे पास हमें जो है वो मस्कुलर लेयर्स नहीं मिल रही थी। उसके बाद लोकेशन, आर्टरीज की location deeper in the body, बहुत ज्यादा डीप होती है बॉडी में, एंड वेन्स जो होती हैं closer to the skin, skin के बहुत क्लोज होती हैं। वाल्व्स, वेल्व्स हमारे पास हैं, तो आर्टरीज के अंदर हमारे पास uh, जो आर्टरीज हैं उनमें हमारे पास वेल्व्स नहीं होते तो यहाँ पे नो लिखेंगे, और वेन्स हैं उनमें हमारे पास वेल्व्स होते हैं और कुछ में नहीं होते, ठीक है। सो ये हमारे पास क्या थी, आर्टरीज एंड वेन का डिफरेंस था जो अपने पास नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को आने चाहिए। एटलीस्ट आप लोगों को पता तो हो कि आर्टरीज एंड वेन्स के बारे में आ, क्या डिफरेंसेस आ सकते हैं। इसके अलावा मैंने कुछ पॉइंट्स आप लोगों को बता दिए थे हर लेक्चर में, वो भी अपने पास नोट डाउन कर लीजिएगा। सो, अब हम कंटिन्यू करते हैं Capillaries के बारे में, ठीक है। सो वेन्स के बारे में और आर्टरीज और वेन्स का डिफरेंस भी हमने कवर कर दिया। अब Capillaries हैं। Capillaries are microscopic vessels in the forms of network connecting the arterioles to the uh, venules. Basically capillaries क्या होती हैं, ये भी माइक्रोट्यूब्यूल माइक्रोस्कोपिक वेसल्स हैं, मींस के ट्यूब की फॉर्म्स में भी होती हैं, ये होती हैं, लेकिन उनका काम क्या होता है मेन कि ये आर्टरीज को वेन्स के साथ क्या करती हैं, उनको कनेक्ट करवाती हैं, उनको कंबाइन करती हैं, ठीक है। अब साइनोसाइड क्या होती है, sinusoid resemble capillaries in that they are thin wall blood vessels but they have irregular cross diameter and are wider than capillaries. अच्छा, Capillaries की तरह ही हमें एक और माइक्रोस्कोपिक वेसल्स मिलती हैं जो साइनोसॉइड कहलाती हैं, ठीक है। लेकिन ये Capillaries से थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं क्योंकि इनका इररेगुलर क्रॉस डायामीटर होता है, ठीक है। और इसके अलावा इनकी जो विड्थ होती है मीन्स के ये वाइडर देन Capillaries होती है, ठीक है। तो उससे थोड़ा इनका डायमीटर वाइडर होता है, ठीक है। They are found in the bone marrow. अच्छा, ये पॉइंट याद कर लीजिएगा कि साइनोसाइड कहाँ पे मिलती है हमें। They are found in the bone marrow, the spleen, the liver and some endocrine glands, ठीक है। तो ये मार्क कर लीजिएगा कि आपसे पूछा भी जा सकता है कि जो साइनोसाइड्स होती हैं हमारे पास वो हमें कहाँ कहाँ मिलती हैं, तो बोन मैरो में, स्प्लीन में, लिवर में एंड कुछ एंडोक्राइन ऑर्गन्स में मिलती है। In some areas of body principal principally the tips of the fingers and toes, direct uh, connections occur between the arteries and vein without the intervention of the capillaries. अच्छा, ये पॉइंट भी याद रखिएगा कि tip of fingers and toes की टिप में जो आर्टरीज एंड वेन्स का जो कनेक्शन होता है ना वो डायरेक्ट होता है, वहां पे Capillaries उन्हें कनेक्शन प्रोवाइड नहीं करती, उनको बाइंड नहीं करती, ठीक है। उसके बाद है the site the side of such connections are referred to as arteriovenous anastomosis. अच्छा, ये जो कनेक्शंस होता है ना, ठीक है, ऑफ सच कनेक्शन, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, आर्टरियोवीनस एनास्टोमोसिस कहते हैं, ठीक है। अच्छा, इस डायग्राम में आप लोग देखें कि ये आर्टरी है, ये वेन है, इन दोनों के दरमियान में जो कनेक्शन आ रहा है ना, ये कनेक्शन जो है, ये कनेक्शन क्या है, आर्टरियोवीनस एनास्टोमोसिस है, ठीक है। तो इस तरीके से वो कनेक्ट करती हैं और ये जो Capillaries हैं इस तरीके से इनको कनेक्ट करती हैं आर्टरी से वेन से, और इनको क्या कहते हैं, ये कैपिलरी नेटवर्क क्या कहलाता है, आर्टरियो वीनस एनास्टोमोसिस कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट पेज के अंदर ही है। सो ब्लड वेसल्स का यहाँ पे जितना भी टॉपिक था जिसमें arteries, veins and capillaries and sinusoid की बात हो गई थी, एटलीस्ट Snell anatomy तक की आपकी सारी चीजें कवर हो चुकी हैं। अब नेक्स्ट पेज पे इनकी Clinicals हैं वो कर लेते हैं एक बार। सो, यहाँ पे कुछ क्लिनिकल नोट्स हैं वो कर लेते हैं, फिर डायग्राम भी डिस्कस कर लेंगे इस टॉपिक्स की। Diseases of the blood vessels, ठीक है, ये आप लोगों को आनी चाहिए डिजीज, uh, ये Clinicals में एक बार आप लोगों को जूम करती हूँ तो अच्छा, diseases of the blood vessels, disease of blood vessels are common. Blood vessels की जो डिजीज डिसऑर्डर्स हैं वो कॉमन होते हैं। The surface anatomy of the main arteries specially those of the limbs is discuss in the appropriate section of the book. अच्छा, यहाँ पे वही बात बता रहा है कि लिम्ब से रिलेटेड अपर लिम्ब हो गया, लोअर लिम्ब हो गया, उन सबके आर्टरीज के डिसऑर्डर और उनके जो भी एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर वगैरह वो सब कुछ आप लोग डिटेल से सेक्शंस में आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, The collateral circulation of most large arteries should be understood and a distinction should be made between anatomic and arteries and functional and arteries. अच्छा, जो एक कोलेटरल सर्कुलेशन होती है, कोई भी ऐसा ऑर्गन होता है ना जहाँ पे एनास्टोमोसिस हो रही होती है, वहां पे मेन ऑर्गन में कोलेटरल सर्कुलेशन हो रही होती है, ठीक है। कोलेटरल जो सर्कुलेशन होती है ना वो इंपॉर्टेंट होती है। उसका मेन काम ये होता है कि अगर कोई मेन आर्टरी किसी ऑर्गन को जो है वो सप्लाई करना ब्लॉकेज की वजह से, ठीक है, ब्लॉकेज की वजह से अगर आर्टरी में, मेन आर्टरी में ब्लॉकेज हो जाती है, ठीक है, और वो उस ऑर्गन को सप्लाई नहीं कर पाती, तो कुछ हद तक, कुछ टाइम तक कोलेटरल सर्कुलेशन के जरिए उस जो हमारे पास जो ऑर्गन होता है उसको कोलेटरल सर्कुलेशन के थ्रू जो है वो ब्लड मिल रहा होता है, अपने न्यूट्रिएंट्स मिल रहे होते हैं। तो ये कोलेटरल सर्कुलेशन इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए एंड जो यहाँ पे क्या है कि एनाटॉमिक एंड आर्टरीज और फंक्शनल एंड आर्टरीज का आपके पास कॉन्सेप्ट होना चाहिए और उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन भी होनी, ठीक है। आगे क्या दिया गया है, all large arteries that cross over a joint are liable to be nicked during movements of the joint. अच्छा, जो आर्टरीज हमें मिलती है over the joint, over the joint हमें जितनी भी आर्टरीज मिलती है ना, उनके अंदर रगड़ की एक उनको खतरा होता है कि वो रब मीन्स के रगड़ का खतरा होता है उन्हें, ठीक है, बार बार क्योंकि जॉइंट्स के साथ मूवमेंट हो रही होती है उनकी, सो uh, उनको थोड़ा सा वो ट्रॉमा कंडीशंस में होती है, वहां पे इंजरीज हो सकती हैं, वहां पे जो है वो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है कि हमें जो है वो इन्फेक्शन या इंजरीज हमें मिले। However, the distal blood flow is not interrupted because an adequate anastomosis is usually between branches of the artery that arise both proximal and distal uh, distance to the joints. अच्छा, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि काफी सारी जॉइंट्स, जब जो जॉइंट्स है मोस्टली वहां पे बहुत सारी एनास्टोमोसिस मिलती हैं आर्टरीज एंड वेन्स के दरमियान, ठीक है। सो अगर उस पार्ट को कोई भी रगड़ मिल जाती है, वो डैमेज हो जाते हैं, कुछ भी उसमें डिसऑर्डर्स आ जाते हैं, तो वहां पे बेसिकली एनास्टोमोसिस का जो प्रोसेस होता है ना उसके थ्रू प्रॉक्सिमल और डिस्टल एंड पे एनास्टोमोसिस हुई भी होती है different type of branches of the arteries के दरमियान, तो वो उनके लिए जो है एक मेन पॉइंट होता है, एडवांटेज पॉइंट होता है कि इसकी वजह से उनकी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो इतनी इंटरप्ट नहीं होती, ठीक है। The alternate blood channels which dilate, the alternative blood channels which dilate under these circumstances from the collateral circulations. अच्छा, अब क्या है कि इन कंडीशंस के अंदर कोलेटरल सर्कुलेशन भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर एक आर्टरी ब्लॉक हो गई है, एक आर्टरी की एक ब्रांच ब्लॉक हो गई है, तो कोलेटरल सर्कुलेशन के थ्रू जो एनास्टोमोसिस हुआ है तो different branches of the arteries जो है उनको सप्लाई करेंगे। Knowledge of the extension and position of such circulations may be of vital important Uh, should it be necessary to tie off a large artery that has been damaged by the trauma और डिजीज। अच्छा, अब इन कोलेटरल सर्कुलेशन जो हुई हुई है इनके आपको पोजीशन, एग्जिस्टेंस और इनकी सर्कुलेशन की वे, ठीक है, ये सब वाइटल हो जाता है कि आपको पता हो कि किस तरीके से वो मेन आर्टरी के साथ टाई हुई हुई है, क्योंकि फिर जब इंजरी हो जाती है, कोई डैमेज हो जाता है उस मेन आर्टरी के अंदर, तो अगर आपको पोजीशन पता होगी तो आप इजीली जो है उनको सर्जिकल वे के थ्रू और आप पता कर सकते हैं कि कौन सी आर्टरी डैमेज है और कौन सी आर्टरी पे जो है प्रोसीजर करके उसको डायग्नोस करना है, ठीक है। Coronary arteries are functional and functional end arteries. जो हमारे पास कोरोनरी मेन आर्टरीज होती हैं, ठीक है, वो क्या है, फंक्शनल एंड आर्टरीज होती हैं। फंक्शनल एंड आर्टरीज हमारे पास क्या थी, जिनके आपस में ब्रांचेज जो हैं वो एनास्टोमोसिस कर रही थी।
And if become blocked by disease, coronary arterial uh, occlusions is common. The cardiac muscle normally supplied by that artery will receive insufficient, uh, insufficient blood and undergo necrosis. अच्छा, जो हमारे पास कोरोनरी, देखो कोरोनरी जो, जो कोरोनरी आर्टरीज होती है ना, वो हार्ट की मेन आर्टरीज हैं जो हार्ट को सप्लाई करती हैं, ठीक है। इनके अंदर ना एथेरोमास हो जाते हैं, एथेरोस्क्लेरोसिस प्लग बन जाता है, प्लग फॉर्मेशन हो जाती है, फैट की फॉर्मेशन हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे पास कोरोनरी आर्टरी ब्लॉकेज की तरफ चली जाती है। मायोकार्डियल इंफार्क्शन भी इन्हीं चीजों की वजह से होता है। इसके अलावा जो है वो हमारे पास नेक्रोसिस। अब जाहिर है अगर कोरोनरी आर्टरी जो है वो हमारे पास फंक्शनल एंड आर्टरी है, ठीक है, फंक्शनल एंड आर्टरी जो आपस में आर्टरीज ब्रांचेस, उनके आर्टरीज की ब्रांचेस एनास्टोमोसिस करेंगी, ठीक है। अगर ये ब्लॉक हो जाएगी किसी भी डिसऑर्डर की वजह से, इसके अंदर कोई भी ऑक्लूजन हो जाएगी, तो कार्डियक जो, जो कार्ड, जिन कार्डियक मसल्स को ये सप्लाई करी थी वो इनसफिशिएंट अमाउंट में ब्लड देते हैं, ले, जाहिर है अब वो ब्लॉक हो गई है तो उसकी वजह से क्या हो जाता है, नेक्रोसिस हो जाती है, डैमेज हो जाता है टिश्यू वहां के, वो मसल्स डैमेज हो जाते हैं। Blockage of large coronary artery result in the death of the patient. और जब ब्लॉकेज हो जाती है हमारे पास लार्ज कोरोनरी आर्टरी की, तो उसकी वजह से हमारे पास क्या हो जाता है, ब्लॉकेज अकर हो जाती है, ठीक है। तो ये कुछ डिजीजेस थे ब्लड वेसल्स के जो आपको बताए गए, इनमें से इतना कुछ आपसे खास नहीं पूछा जाएगा तो क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन इसको रीड देना बहुत जरूरी था, ठीक है। इसमें से आपसे कोई कुछ पूछेगा नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ठीक है कि किस तरीके से आप किस चीज को पढ़ रहे हैं, ओके। अच्छा, इसी पे ना, इसी पेज पे जो है वो आपको डायग्राम्स भी दी गई हैं, ठीक है। ये इसी पेज पे ना आपको डायग्राम्स भी दी गई हैं। इन डायग्राम्स के अंदर ना डिफरेंट टाइप के एनास्टोमोसिस आपको बताई गई है, लाइक ये डायग्राम हो गई, ये हो गई, ठीक है। यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की, लाइक जो ये ए डायग्राम है इसमें आपको different type of blood vessel means के branches of superior mesenteric artery, superior mesenteric की आर्टरी जो ब्रांचेस हैं उनके साथ कैसे एनास्टोमोसिस हो रही है, वो ब्रांचेस आपस में कैसे एक दूसरे के साथ मिल रही हैं और एनास्टोमोसिस कर वो बताया गया है, ठीक है। इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे आपको वेनेज और ये आर्टरी में कैपिलरी नेटवर्क किस तरीके से, ये सारी चीजें यहाँ बनाई हुई, ये आर्टरियो वीनस एनास्टोमोसिस आपको इस डायग्राम में बताया गया है, ठीक है। इस तरीके से आपको इस डायग्राम में जो है वो एंड आर्टरीज के बारे में और फंक्शनल आर्टरीज के बारे में बताया गया था कि किस तरीके से एंड आर्टरीज एंड और फंक्शनल आर्टरीज आपस में जो है वो काम कर रही हैं। ये हार्ट का आपको पोर्टल सिस्टम बताया था, ठीक है, किस तरीके से गट से जो है वो हमारे पास यहाँ से किस तरीके से गट से जो है वो पहले capillaries आए, फिर उन्होंने पोर्टल वेन बनाई, फिर वही पोर्टल वेन आगे जाके यहाँ पे हार्ट में जो है वो क्या हो गई, कैपिलरी की फॉर्म में डिवाइड हो गई, देन फिर वहां से उसने जो है आगे जाके अपना आ, काम कर लिया, मतलब आगे जाके फिर वो कैपिलरी से वेन में चली गई और इन्फीरियर वेना कावा के अंदर चली गई, ठीक है। आ, उसके बाद वेन के अंदर बाइकैप्सिड वॉल्व होते हैं, वेल्व्स होते हैं, ठीक है। इसमें ये बताए गए हैं। यहाँ पे जो डायग्राम है उसमें आपको bicuspid valves of the vein बताए गए हैं, ठीक है। तो ये डायग्राम्स हैं, इनको देख लिया करें, इनको देखने से आपको पता चल जाता है कि एक्चुअली क्या चीज यहाँ पे कही गई है। सो ब्लड वेसल्स का ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो चुका है। जितनी इन्फॉर्मेशन आपको ग्रैब करनी थी वो मैंने आपको प्रोवाइड कर ली है। सो आई होप ये लेक्चर आप लोगों के लिए ईजी रहा होगा, ठीक है। तो एक बार आप लोग ना इन दोनों पेजेस को, लाइक इस पेज को एंड पीछे जो आपको ब्लड वेसल्स का ये टॉपिक दिया गया, इनको पढ़ लेंगे ना तो आप लोगों के लिए ईजी रहेगा किस तरीके से आपको कौन कौन सी चीजें जो है वो कवर करनी है। इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि आपको ये सारी चीजें जो है वो नॉर्मली आनी चाहिए, तो आप लोग ये इस तरीके से कर लेंगे तो आपके लिए कोई भी मसला जो है वो नहीं रहेगा। सो, uh, इसके अलावा अगर कोई भी क्यूरी है रिलेटेड टू वेन्स, आर्टरीज या capillaries, sinusoids, किसी से रिलेटेड इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो तो आप लोग जो है वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए वो चीजें जो है आपकी क्लियर कर सकूं। आई होप आज का लेक्चर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। सो इसी तरीके से मेरी वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर भी करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और वीडियोस अपलोड करती रहूँ। तो अल्लाह हाफिज़ गाइस।